किसानों के Delhi Kooch का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। कल यानी 6 मार्च को राजधानी दिल्ली की तमाम सीमाओं के रास्ते देश के अलग अलग प्रदेशों से सैकड़ों हजारों किसान पैदल ही दिल्ली में प्रवेश करेंगे, जिसको लेकर न केवल किसानों ने कमर कस ली है, बल्कि Madhya Pradesh, Rajasthan और Bihar से किसान Delhi Kooch के लिए आज ही निकल पड़े हैं। जी हां, 13 फरवरी को Delhi Kooch का ऐलान कर पंजाब के किसान ट्रैक्टर ट्रॉली से निकले थे, लेकिन Haryana की सीमाओं पर उन्हें रोक लिया गया। इस दौरान काफी जद्दोजहद भी हुई, किसानों और जवानों में टकराव भी हुई और इसी टकराव में शुभकर्ण नाम का एक युवा किसान शहीद भी हो गया। ऐसे में अब किसान नेताओं ने पंजाब और Haryana को छोड़कर बाकी अन्य राज्यों के किसानों से Delhi Kooch की अपील कर दी है, जिसके मद्देनजर आज Shambhu Border से किसान नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह बड़ा ऐलान किया।
बीकेयू शहीद भगत सिंह से तेजवीर सिंह आपके साथ जो जानकारी साझी करनी है कि कल 6 तारीख को, 6 मार्च को पूरे देश से किसान दिल्ली जंतर मंतर की तरफ कूच करेंगे शांतमय ढंग से। और हमारे पास उसकी जानकारी आना शुरू हो गई है कि Madhya Pradesh से किसानों ने, Rajasthan से किसानों ने और Bihar से किसानों ने चलने के लिए तैयारी कमर कसे कस ली है और वो शुरू हो चुका है। हमारा ये आह्वान है कि किसान मजदूर की जो लड़ाई है एमएसपी खरीद गारंटी कानून की, इसके लिए हम आह्वान करते हैं कि ये देश की जो लूट हो रही है उसको बचाने के लिए पूरे देश के छात्र संगठन, महिला संगठन, सामाजिक संगठन, जितनी डॉक्टर एसोसिएशनें हैं, जितने एडवोकेट एसोसिएशन, बार काउंसिलें हैं, उनका समर्थन हमें लगातार जारी है। हम अनुरोध करते हैं कि आपके क्षेत्र में जो भी आप किसी भी दल से, किसी भी संगठन से हो, तो आप अपने नज़दीकी किसान संगठन से संपर्क करके इस लड़ाई में हमारा साथ दें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में दिल्ली की तरफ कूच करें। एक विशेष जानकारी आपको देनी है कि हमारी अभिव्यक्ति की आज़ादी को हनन करने के लिए सरकार ने कल भी बहुत से हमारे पत्रकार साथियों के भी ट्विटर हैंडल को बंद कर दिया गया है, जो एक लोकतांत्रिक देश के अंदर नहीं होना चाहिए। चौथा स्तंभ माना जाता है पत्रकारिता को हमारे देश के अंदर। ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना है कि अभी भी ट्विटर हैंडल और जो फेसबुक पेज है उनको बंद किया जा रहा है, कुछ चैनलों को नोटिफिकेशन किया जा रहा है। ये बिल्कुल सरासर गलत है। सरकार अपने किसानों मजदूरों की आवाज़ सुनने की जगह, आदिवासियों की आवाज़ सुनने की जगह सरकारें तोड़ने और जो घोर अपराध है कि जैसे मतलब कि जितनी घटनाएं देश में घट रही हैं तो देश का जो माहौल है वो बहुत ही चिंताजनक है। आम जनता को हर से सवाल करना चाहिए कि जितने राजनीतिक दल हैं कि वो अभी क्या सोच रहे हैं, वो क्या देख रहे हैं। ऐसा ऐसा माहौल बना दिया गया है कि कोई भी राजनीतिक दल के अंदर कोई भी नेता होता है वो जाकर बीजेपी में सम्मिलित होता है। ये जनता से सवाल है कि जनता को उनसे सवाल करना चाहिए जनता पूछे कि लोकतांत्रिक देश है, ढांचा कहाँ जा रहा है। और कल का जो Delhi Kooch का कार्यक्रम है वो निश्चय ही एक बड़ा कार्यक्रम होगा।
शंभू और खनौरी बॉर्डर पर Delhi Kooch के दौरान किस तरह से टकराव हुआ, आसमान से ड्रोन के जरिए गोलाबारी की गई। आरोप है कि पुलिस फोर्स की ओर से किसानों पर गोलियां भी चलाई गईं। ऐसे में किसानों ने अब टकराव से बचने के लिए ट्रैक्टरों के साथ Delhi Kooch का फैसला स्थगित किया है और पैदल ही राजधानी तक पहुंचने का ऐलान किया है। हालांकि 6 मार्च के Delhi Kooch में Haryana और पंजाब के किसान शामिल नहीं होंगे, क्योंकि आंदोलनकारी नेताओं का कहना है कि अगर आज हम बिना ट्रैक्टर ट्रॉलियों के दिल्ली चले जाएंगे तो फिर ट्रैक्टर लेकर कभी भी दिल्ली नहीं जा पाएंगे। बता दें कि Delhi Kooch से पहले किसान नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सरकार पर पत्रकारों के सोशल मीडिया हैंडल बंद करने के आरोप लगाए हैं और साथ ही ये भी कहा कि सरकार किसानों पर न केवल जुल्म की इंतहा कर रही है, बल्कि जनता के लोकतांत्रिक अधिकारों का भी हनन कर रही है। बहरहाल कई प्रदेशों से किसान Delhi Kooch के लिए निकल पड़े हैं। अब देखना होगा कि कल दिल्ली में किसानों की एंट्री होगी या फिर नो एंट्री का बोर्ड लगेगा। Shambhu Border से अमन कपूर, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।